नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NITIN GHULE और आज हम आए सुनील ऑटोमोटिव्स बालाघाट में। ये शोरूम में एक बहुत ही स्पेशल गाड़ी का हम रिव्यू करने वाले हैं। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, ये है टाटा की Harrier. इस गाड़ी के वैसे तो कंपटीशन बहुत सारे हैं, आपको इस प्राइस रेंज में कॉम्पस मिल जाएगी, एमजी की हेक्टर मिल जाएगी और भी X U V five hundred, seven hundred, X U V की सेवन हंड्रेड, ये सारे जो कंपटीशन है इस गाड़ी का है। बट इस गाड़ी का जो रोड प्रेजेंस है वो बहुत ही शानदार है। पर्सनली मुझे ये कार बहुत पसंद आती है। इसके लुक्स काफ़ी मस्कुलर लुक्स दिए हुए हैं। सबसे बड़ी बात ये ओमेगा आर्क प्लेटफॉर्म में बनी है, जिसमें लैंड रोवर जो है, लैंड रोवर के जो ये डी एट प्लेटफॉर्म है उस पर ये बेस्ड है। तो बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत तगड़ी ये गाड़ी है। सिक्स स्टार इसे सेफ्टी रेटिंग में मिले हैं। और अगर इसकी सेफ्टी फीचर्स की अगर बात हो ही रही है तो इसमें A B S, E B D, corner stability control और बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स जो हैं इसमें भर भर के दिए हुए हैं। जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, सेफ्टी फीचर्स जो हैं इसमें बहुत सारे हैं। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। रिव्यू स्टार्ट करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से। आप जो फ्रंट प्रोफाइल है आप देख सकते हैं कितनी बल्कि, कितनी मस्कुलर लगती है। बहुत ही शानदार इसका रोड प्रेजेंस आता है फ्रंट से। सामने अगर देखें तो आपको Harrier की बैजिंग मिल जाती है, टाटा का लोगो मिल जाता है। नीचे अगर हम देखें तो आपको H I D projector headlamp मिल जाता है। नीचे आपको फॉग लैम्प्स का सेटअप दिया हुआ है जो कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ में आते हैं। ऊपर आपको L E D D R Ls दिए हैं जिसमें इंटीग्रेटेड आपको टर्न इंडिकेटर्स भी मिल जाते हैं। साइड प्रोफाइल में अगर हम आते हैं तो आपको जो व्हील्स हैं वो देखने को मिलते हैं और जो डायमंड कट एलॉय व्हील है वो देखने को मिलते हैं, जो काफ़ी बढ़िया लुक इसमें ऐड करते हैं। टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो हम two thirty five sixty five R seventeen, seventeen inch के इसमें एलॉय व्हील हैं। व्हील साइज़ जो है बहुत ही बढ़िया है, बहुत बढ़िया ग्रिप देता है। साइड में अगर देखें तो ओ आर वी एम का सेटअप किया हुआ है जिसमें इंटीग्रेटेड आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। ये इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल दोनों ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। साइड में आप जो फुट स्टेप देख रहे हैं ये जो है एक एसेसरीज़ का पार्ट है, ये आपको अलग से लेना पड़ेगा। साथ में अगर आप ओवरऑल लेंथ की बात करें तो ये ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स हंड्रेड है। इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी काफ़ी डिसेंट है, टू हंड्रेड फाइव एम। साइड में आपको जो डोर हैंडल्स है उसमें रिक्वेस्ट सेंसर का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। इससे आप इसमें कीलेस एंट्री भी आपको दी हुई है। साइड में अगर हम देखते हैं तो आपको क्रोम दिया हुआ है हैंडल्स के ऊपर, जो काफ़ी बढ़िया लुक ऐड करता है। व्हील साइज़ आप देख सकते हैं काफ़ी क्लियर इसमें दिख रहा है। एक और चीज़ है मुझे इसमें लगी है कि जो लेफ़्ट साइड में है इसमें फ्यूल टैंक दिया हुआ है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो इसमें फिफ्टी लीटर्स का दिया हुआ है।
ऊपर आप देख सकते हैं क्रोम में Harrier की एक पूरी बैजिंग दी हुई है जो काफ़ी बढ़िया दिखती है। रियर प्रोफाइल की अगर बात करें तो हम यहाँ पे आप देख सकते हैं टेल लैम्प्स का सेटअप किया हुआ है, जिसमें जो टेल लैम्प्स है ये ऑलवेज ऑन मोड में जलते हैं, पूरा एलईडी है, काफ़ी बढ़िया इसमें लुक आता है। आप जैसे ही इसे ऑन करेंगे तो इसमें ऑलवेज ऑन मोड में ऑन होगी, जैसे कि आप सामने देख सकते हैं। बाकी जो है टर्न इंडिकेटर्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प ये आपको हेलोजन सेटअप में मिल जाता है। और बाकी अगर आप नीचे आते हैं तो आपको रियर फॉग लैम्प्स भी देखने को मिलते हैं और उसके नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स दिए हुए हैं। सेंटर में टाटा का एक बड़ा सा लोगो और ऊपर अगर हम जाते हैं तो आपको रियर वाइपर का ऑप्शन और डिफॉगर का ऑप्शन दोनों मिल जाता है, जैसे कि एग्जिट प्लस है, उसके ऊपर आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प। नीचे अगर हम आते हैं तो आपको कैमरा का सेटअप मिल जाता है, Harrier की एक बैजिंग मिल जाती है। नीचे हम देखें तो आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स दिए हुए हैं। ये सिर्फ दो सेंसर दिए हुए हैं पीछे पीछे मुझे ऐसा लगता है कि चार सेंसर इसमें होने चाहिए थे। तो ओवरऑल जो लुक्स है वो आप देख सकते हैं रियर से, काफ़ी बढ़िया लुक्स आते हैं इसके रियर से। मुझे पर्सनली रियर जो रियर लुक्स हैं बहुत बढ़िया लगते हैं। बूट स्पेस की अगर बात करें तो वो चलिए हम देख लेते हैं। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया हुआ है जिसे क्लिक करके आपका बूट स्पेस जो है आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे दो पॉइंट्स दिए हुए हैं आपको जो एलईडी है और एक कैमरा दिख रहा है आपको। ये पूरा एलईडी सेटअप के साथ में आता है। यहाँ देख सकते हैं आपको एक पार्सल ट्रे भी ऑफर होती है। और बूट स्पेस की बात करें तो इसमें 425 लीटर का बूट स्पेस आता है। और अगर आप फ्रंट की जो सीट है अगर उसको रिक्लाइन कर देते हैं, 60-40 स्प्लिट सीट दी है, तो आपको जो है 810 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जो काफ़ी बड़ा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कवरिंग की हुई है। यहाँ पे आपको टूल किट मिल जाती है सारी, और साइड में आप देखेंगे आपको पंचर रिपेयर किट भी है और ये इन्फ्लेटर भी है इसमें। बहुत ही यूज़फुल चीज़ है ये, बहुत यूज़ आती है जब आपको कभी भी पंचर या कुछ रिपेयर करना होता है तब। यहाँ पे कुछ स्पेस दिया हुआ है, इसको आप हटा के थोड़ा डीप स्पेस कर सकते हैं। साइड में आप देख सकते हैं आपको लाइट मिल जाती है। एक यहाँ पे हुक मिल जाता है आपको छोटे मोटे जो आपके कैरी बैग्स हैं उसको यहाँ पे हैंग करने के लिए। तो ये भी काफ़ी एक यूज़फुल फीचर है। और साइड में अगर हम देखते हैं तो आपको एक सब वूफर भी दिया हुआ है, जो ओवरऑल जो यहाँ पे स्पीकर्स है उसमें से वो एक पार्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रैब हैंडल दिया हुआ है, काफ़ी अप हाइट में जाता है ये, तो ये क्लोज करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। टॉप साइड में आप देख सकते हैं शार्क फिन एंटीना दिया हुआ है। रूफ जो है इसकी पूरी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दी है, जो देखने में बहुत ही बढ़िया इसमें लुक ऐड करती है। साइड में अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि आपका जो व्हील बेस है, इसका जो व्हील बेस है वो 2741, 2741 एम एम का है, जो ये क्लास लीडिंग है।
और ये जो व्हील बेस है इंटीरियर में बहुत स्पेस इसमें भर भर के आता है, स्पेस की कोई भी इशू नहीं रहता। डिस्क जो है फ्रंट में आपको ऑफर किए करते हैं और रियर साइड में आपको ड्रम ब्रेक। तो ओवरऑल लुक्स आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड प्रोफाइल में काफ़ी बढ़िया है। ओवरऑल जो है ऊपर आपको एक पैनारोमिक सनरूफ भी मिलता है, जिसका जो साइज़ है काफ़ी बढ़िया है। मैं आपको अंदर से भी दिखाऊंगा। साइड में आप देख सकते हैं को पैसेंजर साइड में भी आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, जो काफ़ी एक बढ़िया चीज़ इसमें ऑफ़र करी है। तो ओवरऑल जो है आपको जो साइड प्रोफाइल है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। 17 इंच के इसमें टायर हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया इसके वैल्यू ऐड करते हैं लुक्स में। डोर्स की अगर हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको जो आपका ORVM है उसको कंट्रोल करने के लिए दिया हुआ है बटन। नीचे आप देख सकते हैं थोड़ा सॉफ्ट टच का यहाँ पे यूज़ किया हुआ लेदर है और ऊपर जो है हार्ड प्लास्टिक है। यहाँ भी कुछ लेदर का फिनिश किया हुआ है और यहाँ साइड में आप देख सकते हैं आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स दिए हैं। नीचे आप बॉटल होल्डर और थोड़ा सा स्पेस दिया हुआ है। यहाँ पे आपको स्पीकर्स का पोजीशन दिया हुआ है। ओवरऑल जो है अगर स्पीकर्स की बात करें तो इसमें टोटल नाइन स्पीकर हैं, वो मैं आपको उसकी पोजीशन अभी बताऊंगा। तो चलिए अंदर बैठते हैं। ये जो है आपका लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील है। लेफ्ट साइड में आपको सारे मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में क्रूज़ कंट्रोल के सारे आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं, जिससे आप सेमी डिजिटल जो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसको भी आप यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। बाकी राइट साइड में अगर हम देखते हैं तो आपको एक एसी वेंट और एक पुश स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। सेंटर में आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखता है इसका डैशबोर्ड, थोड़ा सा वुडन फिनिश में भी दिखता है। स्पीकर्स की पोजीशन आप देख सकते हैं, टोटल नाइन स्पीकर है, चार स्पीकर, चार ट्विटर और एक सब वूफर, इतना इसमें स्पीकर्स। क्वालिटी बहुत औसम है इसकी। आप देख सकते हैं कुछ ऐसा वेलकम करता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसमें आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड में आपको टैकोमीटर दिया हुआ है, राइट साइड में स्पीडोमीटर दिया हुआ है। स्टीयरिंग व्हील जो है आपको टिल्ट एडजस्टमेंट और टेलीस्कोपिक दोनों का ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है। तो आप चेक कर सकते हैं कि ये जो है रेन सेंसिंग वाइपर के साथ में भी आता है और ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। सेंटर में आप इंफोटेनमेंट सिस्टम देखते हैं जो कि नाइन इंच का है, JBL पावर्ड इसमें स्पीकर है। IRVM जो है ऑटो डिमिंग के साथ में आता है। ग्लव बॉक्स आप देख सकते हैं ये कूल्ड नहीं है, इसमें एक लाइट ज़रूर दी हुई है। टच रिस्पॉन्स की अगर बात करें तो काफ़ी एक डिसेंट है। इसमें एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले आप वायरलेसली चला सकते हैं, तो वो भी इसमें कोई इशू नहीं है, लैग नहीं करता। ये सारी सेटिंग्स यहाँ पे दी हुई हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं।
बाकी अगर नीचे अगर हम देखते हैं तो आपको सारी जो बटन्स हैं वो भी सारी फिज़िकल बटन्स दी हुई हैं, तो यहाँ से भी आप इसे ऑपरेट कर सकते हैं। पूरी फिज़िकल बटन्स यहाँ पे दी हुई हैं। साथ में नीचे एसी वेंट्स आ जाते हैं, नीचे हैजार्ड का बटन आ जाता है और उसके नीचे जो है आपको एसी के सारे कंट्रोल्स दिए हुए हैं जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ में आता है, जैसे कि आप सामने देख सकते हैं। तो ओवरऑल जो है फ्रंट में जो है थोड़ा सॉफ्ट टच का भी यूज़ किया हुआ है, सारा सॉफ्ट टच है। नीचे अगर हम आते हैं तो आपको स्पेस थोड़ा सा मिल जाता है, यहाँ पे फ़ोन वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हैं। साथ में ये जो है ऑल टेरेन कंट्रोल का जो मोड्स दिए हुए हैं इसमें नॉर्मल, रफ, वेट, यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें ट्रैक्शन कंट्रोल और हिल होल्ड कंट्रोल उसकी भी बटन्स दी हुई है। सेंटर में आप देखें तो आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स दिए यहाँ पे मिल जाता है। सामने यूएसबी और ऑक्स के लिए भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। पीछे अगर हम आते हैं तो ये देखिए आप एयरक्राफ्ट लाइक बिल्कुल हैंड ब्रेक दिया हुआ है इसमें, हैंड ब्रेक दिया हुआ है इसमें। पीछे कप होल्डर्स हैं और उसके पीछे अगर हम आते हैं तो आपको ये आर्म रेस्ट मिल जाता है, जिसके इनसाइड में आपको कूल्ड मिल जाता है, एक पावर सॉकेट मिल जाता है और दो यूएसबी के कनेक्शन मिल जाते हैं। बहुत छोटा है ये, बट काफ़ी डिसेंट है, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है, सॉफ्ट है। अगर हम इधर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर तो यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। लाइट्स जो देखें सेंटर में वो सारी एलईडी दी हुई हैं और उसके ऊपर में आपको सारे सनरूफ के जो कंट्रोल्स है वो यहाँ पे मैं दिए हुए हैं। साथ में आप देख सकते हैं कि XZ Plus में आपको क्या-क्या फीचर्स ऑफर होते हैं, आप ऊपर स्क्रीन में अपने देख सकते हैं। फीचर लोडेड है, बहुत सारे फीचर्स इसमें दिए हुए हैं, आप चेक कर सकते हैं XZ Plus मॉडल में, टॉप एंड मॉडल है ये। तो चलिए हम सनरूफ को जो है ओपन करके देखते हैं। इसका साइज़ जो है बहुत बढ़िया है। आप यहाँ से ये बटन देख सकते हैं, इससे ये कर्टन जो है ओपन हो जाएगा। साइज़ देखिए आप इसका, पैनारोमिक सनरूफ है, Tata Harrier XZ plus model है ये। आप देख सकते हैं harrier में कितना बड़ा एक सनरूफ दिया हुआ है, मज़ा ही आ गया इसको देख के। तो ये बटन से आप इसे ओपन कर सकते हैं, इसका ग्लास जो है सेकंड जो बटन है उससे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं विंड डिफ्लेक्टर भी ऊपर दिया हुआ है। तो चलिए इसे हम बंद कर देते हैं। एक बार मैं इसका जो बाहर से जो लुक है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए कितना वाइड, कितना बड़ा है सनरूफ ओपन होता है, देखने में बिल्कुल मज़ा ही आ जाता है।
फुल ग्लॉसी ब्लैक फिनिश ऊपर दी है, अलग ही है इसके रोड प्रेजेंस। ड्राइवर सीट की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल का ऑप्शन मिल जाता है। आप इसमें इलेक्ट्रिकली सारी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें अगर हम सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो सिक्स एयर बैग्स जो है इसमें ऑफर होते हैं, जो काफ़ी एक बढ़िया चीज़ है। उसके साथ में आप यहाँ देख सकते हैं कि एक डेड पेडल का भी ऑप्शन दिया है, जैसे कि ये मैनुअल ट्रांसमिशन की है, तीन आपको लीवर्स दिख जाते हैं। अगर रियर साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं डोर में आपको कुछ सॉफ्ट टच का यहाँ पे भी यूज़ किया हुआ है। साइड में आप देख सकते हैं कि आपको पावर विंडो के बटन दिया हुआ है, नीचे थोड़ा स्पेस दिया हुआ है और उसके नीचे एक बॉटल होल्डर भी दिया हुआ है और साइड में आप देख सकते हैं एक स्पीकर का भी प्लेसमेंट पीछे किया हुआ है। ओवरऑल अगर गाड़ी के रियर सीट हम देखें तो लेदर जो इसमें फिनिश किया हुआ है सीट में काफ़ी बढ़िया है। आइसोफिक्स एंकर्स भी इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी एक बड़ी और वाइड सीट है जो आप कितनी भी बड़ी अगर जर्नी करेंगे तो काफ़ी कंफर्टेबल रहेगी। यहाँ पे आपको एक आर्मरेस्ट मिल जाता है दो कप होल्डर्स के साथ में। सेंटर में अगर कंसोल में देखें आप तो रियर साइड में आप देख सकते हैं थोड़ा सा स्टोरेज स्पेस ऊपर दिया हुआ है और नीचे आपको दो यूएसबी जो है उसके कनेक्टिविटी भी दी हुई है। बाकी अगर हेडरेस्ट की अगर हम बात करते हैं तो हेडरेस्ट जो है इसमें आपको एडजस्टेबल दिए हुए हैं, तो ये काफ़ी एक बढ़िया चीज़ है, एडजस्टेबल हेयर हेडरेस्ट दी है। सेंटर में जो है वो छोटा एक हेडरेस्ट है, वहाँ पे एडजस्टेबल नहीं है। एसी वेंट जो है आपको पिलर्स में मिल जाते हैं, जिसका थ्रो डायरेक्टली आपके ऊपर आता है, तो काफ़ी एक कंफर्टेबल चीज़ हो जाती है, बढ़िया है। बाकी अगर सीट्स का अगर देखें, मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है, तो आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया आपको स्पेस मिल रहा है, लेग रूम भी काफ़ी बढ़िया है, तो इसमें तो कोई इशू नहीं है। तीन एडल्ट इसमें इजीली बैठ सकते हैं। सेंटर में थोड़ा हम परेशान करेगा, बट काफ़ी वाइड सीट है, कोई भी उसमें एक इशू नहीं आएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं फ्रंट डैशबोर्ड का लुक कितना बढ़िया आ रहा है। Tata Harrier की अगर इंजन की बात करें तो इसे पावर देता है टू लीटर का क्रायोटेक टर्बोचार्ज इंजन, जो कि प्रोड्यूस करता है 170 पीएस की मैक्सिमम पावर और 350 एनएम का टॉर्क। और आप देख सकते हैं काफ़ी एक बड़ा और एक काफ़ी एक रिस्पॉन्सिव इंजन है। इसके परफॉर्मेंस से तो मुझे नहीं लगता किसी को कोई भी आज तक इशू रहा होगा। बाकी अगर इसमें देखें तो हीटिंग एलिमेंट्स और इंसुलेशन का काम बहुत बढ़िया किया हुआ है। ऊपर भी आप बोनट में देख सकते हैं इंसुलेशन का काफ़ी बढ़िया काम किया हुआ है। तो इनसाइड में जो है नॉइस थोड़ी कम ही आती है इसमें, ज़्यादा मुझे नॉइस इसमें सुनने में नहीं आई है। तो ओवरऑल जो है आप ये देख सकते हैं काफ़ी एक बढ़िया इंसुलेशन इसमें दिया है और हैवी कितना है ये इसके जो सेफ्टी है उससे पता चलता है। इसमें हाई स्ट्रेंथ स्टील का यूज़ किया हुआ है, काफ़ी हैवी इसका बोनट है। तो फ्रेंड्स ये था आज का रिव्यू। मुझे लगता है मैंने सारी चीज़ें कवर कर ली है। अगर कुछ रह गया होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा।
कैसा लगा आपको ये वीडियो और ये कार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।